जी हमें उमीद बहुत है इनसे क्योंकि जितने गाउं के लिए जो अभी जैसे हमारे सामने बात चल रही है मंतरी जी ने जैसे कहा है तो हमें बड़ी उमीद है क्योंकि आज से पहले तो गाउं के लिए किसी ने भी इस तरीके से कुछ नहीं कहा इतने बड़े मंच से और इत कि विदायक जी के सामने रखी भी है और हमें उमीद है कि जल से जलो उनके उपर कुछ ना कुछ वह अच्छा काम करेंगे जा राजनीती नहीं है कि 2019 में अब जो चुनाव आने जा रहा है क्या उसका आमाद में उस्रे लेना चाहरे हो जी ऐसा है मेरा मानना ही है अगर राजन काफी समस्य हैं जो कि हमागे पारशद और MLA नहीं कर रहे हैं तो इसी को काम कराने के लिए हम सारे बाई अपने मिलके यहां आए और अपने बाते हैं रख सकें क्या आपके बिदान सवाम है ऐसे कौन सा काम जरूरी है जो होना चाहिए जल्दी अभी हमारे गाहों में एक सब्सक्राइब कर ना सकति हैं पर गाहों में बाते हैं इंजिए बीडस परके सब्सक्राइब कराने में मत्रीत में कर दो को में मंतर सब्सक्राइब करें तो यह जो ना रूल डिप्लोमेंट का जो पैसा होता था ना वह आज कर जो ना अर्माइज होगे गाउं सारे गाउं तक्रीब दिली के अर्माइज हो चुके हैं इसलिए लौने इक अलग्से बॉर्ट बढाएया है ताकि गाउं में जो रहा पैसा लगता रहे हैं और गाउं में तरक्ति हो बहुत ही पिछड़ा है को आपके जो लितेरे गाउं में लेडिस तो आगे आती नहीं है सब बन पड़ है इसलिए जो रहां को गाव में हर काम कराने के लिए नहीं यह दो बढ़ाई है और यह कारगेशा थाबित होगी बहुत है अच्छा बज़र दो एक तरफ तो किसान को मौभजा नहीं मिलें किसानों की फद्लों को आफ नहीं मिलना एक तरफ स्मार्ट सिटी की बाब तरफ फिसानिंक और तो किसान वाइब गता रहां जाओ बनाएंगे और जो ना जितरी मिसुली तहूंगी डिस्पेंसरी बढएंगे किसानों को दे रही है ला किसान को ते रही है ना किसान को दे रही है ना पूरा इत्यास के साथ में पहला रिकोर्ड था माननी मुख्य मंत्री अर्विन जी ने जो 50,000 रुपे पर हक्टेर का मौजा दिल्ली को गाउं में दिया है हिंदुस्तान की एक्स रुजमेन का वाइस चेर्मेन हूं और आम आदमी पार्टी का वालेंटर कहें कारिय करता कहें या परदेश में दो चार जुम्यवारियां भी है लेकिन मैं ज्यादा कुछ बात नहीं कहूंगा हुआ